आप सभी को नमस्कार। मैं देवेंद्र कुमार यदु, शिक्षक, शासकीय नवीन पूर्व माध्यमिक शाला भोथीडीह से। प्यारे बच्चों एवं सम्मानीय शिक्षक साथियों, आज हम कक्षा छः के विषय हिंदी का पाठ सोलह, चचा छक्कन ने केले खरीदे, यह पाठ हम पढ़ने वाले हैं। ये जो पाठ है, इसको लिखने वाले जो लेखक है वह श्री इम्तियाज़ अली द्वारा लिखा गया है। इम्तियाज़ अली जो है एक ऐसे लेखक है जो चचा छक्कन से संबंधित बहुत सारी कहानियाँ इसने लिखी। तो आज जो पाठ हम पढ़ेंगे, इस पाठ में लेखक ने चचा छक्कन के जीवन से संबंधित बहुत सारे चीज़ों को इस पाठ के माध्यम से प्रदर्शित किया है। वह यह बताने की कोशिश करते हैं कि इंसान जो है अपनी लालसाओं को, अपनी इच्छाओं को दबा नहीं पाता, ज़रूरत पड़ने पर किसी न किसी रूप में वह बाहर आ जाता है। तो ऐसा ही हमारे इस पाठ में चचा छक्कन से संबंधित बहुत सारी चीज़ें इस पाठ के जरिए हम समझने वाले हैं। नेक्स्ट। तो लेखक ने इस पाठ की शुरुआत में ही इस चीज़ का जिक्र कर दिया है। वो कहते हैं कि एक बात मैं शुरू में ही कह दूं, इस घटना का वर्णन करने में मेरी इच्छा या हरगिज नहीं है। हरगिज का मतलब होता है कदापि। मतलब वो इस पाठ में चचा छक्कन के जीवन से संबंधित बहुत सारी चीज़ों को बताने वाले हैं। उसका मकसद ये नहीं है कि इसके जरिए चाचा छक्कन के जो नकारात्मक जो प्रभाव है, नकारात्मक जो छवि है, उसको इस पाठ में प्रदर्शित किया जाए। इसमें चाचा छक्कन के स्वभाव के जिस अंग पर प्रकाश पड़ता है उसके संबंध में आप कोई स्थायी राय निर्धारित कर ले। लेखक ही पहले से कह रहा है कि आपको चचा छक्कन के बारे में कोई स्थायी राय निर्धारित नहीं करना है कि चाचा छक्कन तो लालची किस्म के व्यक्ति है, ये इसके अंदर संयमता नहीं है, धैर्यता नहीं है, ऐसा राय आपको पहले से निर्धारित नहीं करना है। लेखक कहते हैं कि मैं खुद जो है कई बार देख चुका हूँ कि शाम के वक्त चचा जो है बाजार से कचौरियाँ, चिलगोजे और मूंगफलियाँ लेकर आते थे। और फिर क्या बड़ा क्या छोटा। अब आप सोच रहे होंगे कि इस पाठ में ये सब खाने पीने की सामग्रियों का जिक्र क्यों किया गया है, क्योंकि हमारा पाठ ही है चचा छक्कन ने केले खरीदे। तो चचा छक्कन केले खरीदते हैं और केले को खाने के लिए जो तरह तरह के जो बहाने बनाते हैं, उन तमाम चीज़ों का जिक्र इस पाठ में किया गया है। तो इस कारण से लेखक ही पहले से बता रहे हैं कि चाचा जो है बाजार से कई बार खाने पीने की जो सामग्री लाते थे उसको परिवार के सभी लोग, क्या छोटा क्या बड़ा, सब मिल बांट कर आपस में खाते थे। लेकिन उस रोज अल्लाह जाने क्या बात हुई, उस रोज जिस रोज चाचा छक्कन ने केले खरीदे और उन केलों को अलग अलग बहाना बनाकर सारे केलों को खुद चाचा जो है हजम करते गए, खाते गए। तो देखिए देखिए हरगिज का मतलब होता है कदापि और चिलगोजे मतलब एक प्रकार का फल है जो बादाम जैसा दिखता है। तो इस पार्ट में आया था। नेक्स्ट, अब होता क्या है कि उस रोज तीसरे पहर के वक्त इत्तेफाक से, इत्तेफाक का मतलब होता है संयोग से, घर में चाचा छक्कन और बिंदो के सिवाय, बिंदो उसके घर का नौकर है, चाचा छक्कन के घर का जो नौकर है उसका नाम है बिंदो। तो उसकी उस दिन घर में चाचा छक्कन और बिंदो के सिवा घर में कोई नहीं था। तो कोई नहीं था इसका मतलब घर के बाकी सदस्य जो है कहीं ना कहीं गए रहे होंगे। तो उस रोज जो है मीर मुंशी साहब की पत्नी को बुखार था, तो चची जो है दोपहर के खाने से निवृत्त होकर उनके यहाँ चली गई। साथ में बिन्नो, एक छोटी सी बच्ची है बिन्नो। देखिए बिंदो जो है घर का नौकर है और बिन्नो जो है चाचा छक्कन के यहाँ की छोटी सी बच्ची है, तो साथ में बिन्नो को भी ले गए। अब चाची जो है, सही ये चीज सच है कि कहीं जाने के लिए निकले निकला जाए और छोटे बच्चे अगर साथ में जाने की जिद करे तो मन में थोड़ा सा वो भाव आ जाता है कि ये कहाँ मेरे पीछे पड़ ली। तो चची जो है बड़बड़ाती हुई बिन्नो को साथ ले गई। मीर मुंशी साहब की पत्नी को बुखार था, उसे देखने के लिए चची को जाना था। तो चची जो है के साथ अब बिन्नो भी हो गई। <clears throat> अब उधर लल्लू जो है उसके स्कूल में क्रिकेट का मैच था और अपने स्कूल के क्रिकेट टीम का सबसे अच्छा खिलाड़ी था। तो इधर लल्लू जो है क्रिकेट देखने के लिए, क्रिकेट खेलने के लिए वो चला गया और दद्दू जो है दो बजे का सिनेमा शो देखने निकल गया। देखिए घर के अलग अलग लोग आ, किसी अलग अलग काम से घर से बाहर जा रहे हैं। चाची जो है मीर मुंशी साहब के यहाँ चली गई बिन्नो को लेकर, लल्लू जो है क्रिकेट खेलने के लिए चला गया, दद्दू जो है दो बजे का सिनेमा शो देखने के लिए निकल गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जब चची जो है घर से बाहर हो, घर में ना हो, तो घर के बाकी लोगों को घर से बाहर जाने में कोई दिक्कत नहीं होती थी। इसलिए क्योंकि चचा जो है आसानी से उन लोग को इजाज़त दे देते थे, अनुमति दे देते थे। तो और चाचा भी चाहते थे कि ऐसे अवसर का पूरा लाभ उठाया जाए, पूरा एकांत जो है में रहकर घर के ऐसे काम जो बहुत समय से नहीं हुए हैं, छूटे हुए हैं, उन कामों को किया जाए, क्योंकि एकांत सबको पसंद होता है। तो चाचा भी इस मौके का वो भरपूर लाभ उठाने वाले। आगे देखिए क्या होता है।
अब देखिए, घर के सब लोग तो अलग अलग काम से कहीं ना कहीं निकल गए। अब घर में बचे चाचा और घर का जो नौकर है बिंदु, ये दो लोग अब घर में बच गए। तो चाचा अब सोच रहा है कि आज क्या किया जाए, घर में खाली है। तो आज उनकी क्रियाशील बुद्धि ने चची की अनुपस्थिति में घर के तमाम पीतल के बर्तन आँगन में जमा करवा लिए। उसने बिंदु को बोला कि बिंदु, एक काम करो, आज तुम घर में जितने भी पीतल के बर्तन हैं जो पुराने पड़े हुए उन सबको बाहर निकालो। अब बिंदु समझ गया था कि आज चचा जो है जरूर कुछ ना कुछ काम करवाने वाला है। और बिंदु को बोल दिए कि बिंदु एक काम करो, तुम जो है बाजार चले जाओ और बाजार से दो पैसे की इमली ले आओ। ये उस समय की बात है जिस समय पैसा है ना चलता था। तो बिंदु को कहा कि दो पैसे की इमली ले आओ। और चाचा जो खुद जो है आँगन में जो है आराम से बैठकर हुक्का पी रहे और वो सोच रहे कि आज तो मैं अपनी निगरानी में सारे पीतल के बर्तनों को साफ करवाऊंगा। ये चाचा का ख्याल है। अब बिंदु ने आज्ञा का पालन किया और बाजार से उसने इमली ला ली। और बिंदु ने क्या किया, वो जो इमली जो बाजार से लाए थे उसको चाचा को बिना पूछे, वो तो समझ गए थे कि आज मेरे को बर्तन की सफाई करना है पुराने बर्तनों की। तो बिंदु ने क्या किया, चाचा को बिना पूछे इमली को जो है लोटे में भिगो दिया। लोटा एक पात्र है, है ना, पानी पीने का, जो पुराने समय में लोग इस्तेमाल करते थे। तो चाचा ने इमली मंगवाया, बिन्नू ने उस इमली को लोटों में भिगो दिया और चाचा ने अभिमान से संतोष का प्रदर्शन किया और बिन्नू को कह रहे हैं, कैसी बताई तरकीब। तरकीब का मतलब होता है उपाय। चचा को अपने आप पर बड़ा अभिमान है, बड़ा उसको ये लग रहा है कि मैंने आज तो कमाल का गजब का आइडिया बताया है। आज तो घर के जितने भी बर्तन हैं ऐसे चमकेंगे और बस उसे देखते ही चाची जो है खुश हो जाएगी। तो कह रहे हैं कि कैसी बताई तरकीब, ले अब बावर्ची खाने। बावर्ची खाने का मतलब होता है रसोई घर। अब वो बिन्नो को कह रहा है कि बिन्नो एक काम करो, है ना, तुम बावर्ची खाने जाओ, रसोई घर जाओ और वहां से बर्तन मांजने के लिए थोड़ी सी राख ले आओ। पहले के जो लोग हैं बर्तन को साफ करने के लिए राख का प्रयोग करते थे, है ना। तो उसने कहा बिंदो को कि तुम बावर्ची खाने जाओ और वहां से राख ले आओ। और जब बिन्नो जा रहा है तो उसको बोल रहे हैं कि किस बर्तन में लाएगा भला, मतलब तुम राख लेने तो जाओगे और राख को किस बर्तन में लाओगे, बर्तन इतने सारे हैं जिनको तुमको साफ करना है। तो एक काम करो, कोई बड़ा सा बर्तन ले जाओ और उस बड़े से बर्तन में बहुत सारा राख ले आओ। और तुमने तो पहले से इमली को भिगो ही दिया है, तो जैसे ही इमली भीग जाएगा उसका रस जो है पूरा पानी में मिक्स हो जाएगा तो फिर राख के साथ, है ना, उसको अच्छे से बर्तन को साफ करना है। ये निर्देश जो है चाचा जो है बिंदु को दे रहा है। फिर आगे बिंदु अभी बावर्ची खाने से राख ला भी ना पाया था कि दरवाजे पर एक फल वाले ने आवाज लगाई। अब हुआ यूँ कि बिंदु को बोल दिए कि जा राख ले आओ, है ना, और तुमने जो इमली जो भिगोए हो उसको भी लेकर आ जाओ। अब वो जाने वाला ही था कि घर के सामने दरवाजे के पास एक फल वाला आ गया और फल वाला जो है आवाज़ लगाने लगा। कलकतिया केले बेचने आया था, मतलब जो केला बेचने के लिए वहां पर उसके घर के सामने कोई व्यक्ति आया था। अब उसकी आवाज़ सुनकर चचा कुछ देर खामोश बैठे हुक्का पीते रहे। पहले तो उसने सोचा, अब उसके मन में ख्याल आया होगा कि क्या करे, किसके लिए, वो केले खरीदने के लिए, और खाली कुछ समय बैठकर शांत सोचते रहे। फिर बिंदु को आवाज़ दी, जरा जाकर देखियो तो केले किस हिसाब से देता है। उसने बिंदु को भेज दिया, जाओ पता करके आओ कि केले का क्या भाव है, किस हिसाब से केले जो है लगाते हैं। अब बिंदु ने जो है केले वाले के पास गया, केला का जो है भाव पूछा और वहां से वापस चाचा को आकर केले का भाव बता रहा है। और चाचा को केले का भाव बताते हुए कहते हैं कि फल वाला जो है, केले वाला जो है, छह आने दर्जन जो है केला लगा रहा है। अब फिर चाचा सोचने लगे, है ना, कि केले का भाव जो है छह आने दर्जन। अब वो अपना हिसाब लगा रहा है, वो अपना गणित लगा रहा है, वो हिसाब कर रहा है छह आने दर्जन तो क्या मतलब हुआ, चौबीस पैसे के बारह, ऐसा वो अपना गणित लगा रहा है। बारह दूनी चौबीस, यानी दो पैसे का एक हम्म महंगे। मतलब चाचा सोच लिया कि यार इतना महंगा है केला तो इससे अच्छा केला ना खरीदे, लेकिन दूसरी तरफ उसका मन कह रहा था कि केला खरीद लिया जाए। अब वो जो है फिर बिंदु को बोला, जाकर उसको कहो कि तीन के दो देता है तो दे जाए। मतलब उसने फिर से भाव को जो चेंज किया और दो मिनट बाद बिंदु ने आकर बताया कि वह मान गए। अब इस बीच बहुत सारा चीज होता है। जब बिंदु को जो फिर से बोला जाता है, पहले तो चाचा केले जो है जिस भाव में खरीदना चाहते थे उस भाव में जो है केले वाला देने के लिए तैयार नहीं था। और एक बार चाचा जो है भाव ठहरा दिए थे और वो डर रहे थे कि कहीं केला वाला शोर न मचा दे कि केला जो है भाव ठहरा कर फिर से चाचा जो है मुकर रहे हैं, तो चाचा जो है इस बात से डर रहे थे। तो दो मिनट बाद जब बिंदु फिर से वापस आकर बताया कि वह मान गया है और कितने लेने हैं ये पूछ रहा है, फिर सोचा चाचा ने कितनी आसानी से मान गया, तो ज़रूर जो है केले का रेट और कम कराया जाए। चाचा ने ये सोच लिया। जितने पैसे में चाचा ने जो है भाव ठहराया था, केले खरीदने की बात कही थी, चाचा जो है ये सोच कर कि केला वाला जो आसानी से कैसे मान गया, इतने कम पैसे में देने के लिए क्यों तैयार हो गया, तो फिर से वो उसका रेट जो है भाव जो है कम कराना चाह रहा है, है ना। अब ये सोचकर चचा की नीयत में खोट आ गई, यानी तीन पैसे के दो, क्या ख्याल है, महंगे नहीं है इस भाव पर। अब बिंदु बोला, अब तो उससे भाव का फैसला हो गया है, है ना। तो चाचा बोल रहे हैं कि भाव का फैसला हुआ है, कोई अदालत का फैसला तो नहीं आया है, इतने ही भाव पर केले लिए जाए, हम तो तीन आने दर्जन लेंगे। देखिए छह आने दर्जन में केला खरीदने वाला था, अब छह आने दर्जन से केला जो है तीन आने दर्जन हो गया है। और केला वाला जो है, है ना, पहले भाव ठहराया गया था, है ना, उसमें देने के लिए तैयार था, फिर चाचा उस भाव में और जो है रेट कम करवा लिया। अब वो चाचा कह रहा है देता है तो दे, नहीं देता है तो ना दे। जैसे अमूमन होता है सब्जी मार्केट में फल वालों के साथ, है ना, कि हम लोग करते हैं, बाजार जाते हैं तो किसी चीज़ का मोल भाव करते हैं, तो वैसा चाचा जो है आज घर में कर रहे हैं, है ना। वो अपने घर खुश, हम अपने घर खुश। अब चाचा कह रहे हैं कि तीन आने दर्जन अगर उसको केला देना है तो दे जाए, अगर केला वाला केला नहीं देना चाहता तो कोई बात नहीं, वो अपने घर खुश, हम अपने घर खुश। ऐसा जो है चाचा जो है बिंदु को कहने लगा। अब बड़ा असमंजस की स्थिति, बिंदु असमंजस की दशा में खड़ा रहा। चाचा बोले अब जाकर कहा भी तो सही, मान जाएगा। अब चाचा जो है बिंदु को समझा रहा है और बिंदु भी अड़ा है कि मैं नहीं जाने वाला, अगर मैं जाऊंगा तो केला वाला चिल्लाएगा, वो बोलेगा बार बार आप जो है भाव फिक्स करके केला नहीं खरीद रहे हो, तो आप ही चले जाइए, ऐसा बिंदु बोल रहा है। लेकिन चाचा जो है जैसी तिरछी आग से घूर कर जब बिंदु को देखा, बेचारा क्या करे, अब डर से वो फिर मालिक के डर से वो फिर गया केले वाले के पास। लेकिन जाने से पहले चाचा उसको तरकीब बता गया था, उपाय बता गया था, अब जाकर कह भी तो सही, मान जाएगा। बिंदु जाने से कतरा रहा था, बोला आप खुद कह दीजिए। चाचा ने जवाब में आंखें फाड़ कर बिंदु को घूरा। वह बेचारा डर गया, मगर वही खड़ा रहा। चाचा को उसका असमंजस में पड़ना किसी हद तक उचित मालूम हुआ और उसने फिर समझाया, उसने फिर तर्क दिया, आ, उसे तुम कहना, तुम जाकर यह कह मियाँ ने तीन आने दर्जन ही कहे थे। मतलब उसको कह रहा है कि छह आने जो दर्जन में खरीदने की जो बात थी वो मेरे सुनने की गलती थी, और मैंने आपसे आकर गलत भाव कह दिया। ऐसा जो है चाचा जो है बिंदो को समझा रहा है, उसे कहना कि मियाँ ने मियाँ ने मतलब चाचा ने तीन आने दर्जन ही कहे थे, मैंने आकर गलत भाव कह दिया। मतलब सारा का सारा जो है चीज जो है बिंदो के सर पर डाल दिया। उसे ये कहना कि मैंने गलत सुने थे और मैंने आकर गलत भाव कहा था। अब फिर बेचारा बिंदो जो है फल वाले के पास गया। नेक्स्ट, फल वाले के पास गया और बिंदो ने दिल कड़ा करके फिर फल वाले के पास गया। चचा जानते थे, क्या जानते थे कि भाव ठहराकर मुकर जाने पर केले वाला शोर मचाएगा। बिल्कुल सही, ये चीज़ होता है कि किसी से आप बार-बार भाव ठहराते जा रहे हो और बार-बार आप मुकरते जा रहे हो तो सामने वाला जो है आप पर चिल्लाएगा। अब चचा समझ गया था। अब वो बाहर निकलना युक्तिपूर्ण ना मालूम होता था, मतलब बाहर तो उसे निकलते नहीं बन रहा था, अगर मैं जाऊंगा तो ख-, जो है फल वाला केले वाला मुझ पर भड़क जाएगा। तो चचा ने क्या किया, खिड़की की तरफ से सारा माजरा देखने लगा कि बिंदो और फल वाले के बीच क्या बातचीत चल रहा है। अब फल वाला बिंदो पर गर्म हो रहा था, बिंदो पर चिल्ला रहा था और बिंदो बेचारा क्या करे, चुपचाप खड़ा होकर उस फल वाले की बात सुन रहा था। अब उसके लिए तो वही स्थिति थी, है ना, एक तरफ कुआं और दूसरे तरफ खाई, एक तरफ चाचा थे और दूसरे तरफ फल वाला था, दोनों का गुस्सा जो है बिंदो को सहना था। अब फल वाले उसी भाव में मान गया और पूछा कितने लेने हैं। फिर से फल वाले ने बोला चलो ठीक है, आप जो कह रहे हो तीन आने दर्जन तो हम देने को तैयार हैं। अब फिर से बिंदो बेचारा जो है अंदर आया और अंदर आकर चाचा को कहा, उसने बोला, चाचा तो पहले से वह एकदम रिलैक्स होकर हुक्का पी रहे थे, तो बिंदो जो है अंदर आया तो चाचा किसी विचार में लीन हुक्का पी रहे थे और चौंक कर बोले मान गया। अब फिर वो अपना क्रेडिट लेगा, फिर वो अपना श्रेय लेगा। अब कहते हैं हम कहते थे ना मान जाएगा, हम तो इन लोगों की नस नस से वाकिफ है। चाचा कह रहे हैं हम तो पहले से जानते थे, ये लोग तो रेट को बढ़ाकर बताए रहते हैं, है ना, और देते हैं उससे आधा। बताया था छह आने दर्जन और दिया तीन आने दर्जन। चचा ने हिसाब लगाया। अब चचा जो है केला खरीदने से पहले घर के तमाम लोगों का हिस्सा हाथ से जोड़कर जो हिसाब लगा रहा है, सबके हिस्से जोड़कर एक दर्जन केले यानी सबको दो दो केले नसीब हो जाएंगे। चचा ने ये सोच लिया, चचा ने विचार कर लिया कि सबको दो दो केले मिलेंगे तो ठीक है, एक दर्जन केले ले आओ। हाँ, लेकिन केले लाने से पहले दो तीन गुच्छे जो है पहले अंदर लाना।
मैं जरा चेक तो करूँ कि कौन से केले अच्छे, फिर हम छांट कर अच्छे अच्छे केले निकाल लेंगे। अब फिर जब केले वाला के पास जो बिंदो गया तो केले वाला फिर भड़का। एक तो पहले से रेट कम करवा लिए, फिर से दो तीन गुच्छे जो है अंदर मंगवा रहे हो। तो ये चल ही रहा था और केला वाला बेचारा क्या करे, उसने भी चचा की बातों में आकर केले जो है अंदर भिजवा दिए। अब चचा ने अच्छे अच्छे केले छांट लिए और केले को अंदर डलिया में हिफाजत से, हिफाजत का मतलब होता है सुरक्षित ढंग से, हिफाजत से रखवा दिए और बिंदों को बर्तन मांजने के लिए राख मंगवाकर बर्तन साफ करवाने लगे। देखिए, बिंदों को पहले से ही बर्तन साफ करना था, पहले से ही इमली को उसने लोटे में भिगो दिया था, राख लाने के लिए जो है बिंदो जो है जा रहा था और ये केले वाला आ गया था। चाचा ने केले का मोल भाव किया, अच्छे अच्छे केले छांट लिए, घर के सभी लोगों के लिए हिसाब लगाया और एक दर्जन केले खरीद लिए, ये सोचकर कि सबको दो दो केले नसीब हो जाएँगे, सबको दो दो केले मिल जाएँगे। अब देखिए चाचा का जो है कमाल, देखिए अब चाचा का जो है कारनामा। देखिए आगे हम चाचा जो है उन केलों का क्या करता है, बिंदो जो है बर्तन को कैसे साफ करता है, इमली का जो है क्या क्या उपयोग होता है, आगे हम पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले आ, कुछ सवाल, कुछ प्रश्न आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप सब अपने मोबाइल को अनलॉक कर दीजिए और ये प्रश्न जो है इसका जवाब देने के लिए तैयार हो जाइए। ये पहला प्रश्न आपके मोबाइल पर दिख रहा होगा, बिंदो को चचा छक्कन ने कौन से कार्य करवाए, बताइए। सर म्यूट। बिंदो को चचा छक्कन ने कौन से कार्य करवाए, कोई उत्तर बताना चाहोगे? चलिए कोई बात नहीं। बिंदो को चचा छक्कन ने घर के तमाम जो पीतल के बर्तन थे उनको साफ करने का कार्य जो है दिया, मतलब उनको बर्तन साफ करने का जो है कार्य करवाया। ठीक, दूसरा प्रश्न, इमली का प्रयोग चचा ने किस कार्य के लिए किया?
बर्तन साफ करने के लिए।
वेरी गुड, तो इमली का प्रयोग चचा ने बर्तन साफ करने के लिए जो है किया। आगे तीसरा और अंतिम प्रश्न है, चचा छक्कन ने फल वाले से कितने दर्जन केले खरीदे?
बारह दर्जन।
नहीं, एक दर्जन केले खरीदे। एक दर्जन केले में बारह केले रहते हैं ना? तो चचा छक्कन ने फल वाले से एक दर्जन केले खरीदे। चलिए, अब हम आगे बढ़ते हैं। चचा छक्कन जो है केले तो खरीद लिया है। सबके, सबका हिसाब भी लगा लिया है कि सबको कितना कितना केला मिलेगा। अब उसको कह दिया कि बिंदो, केला को अंदर रखाओ और हिफाजत सुरक्षित ढंग से उसको रखना। अब बिंदु जो है केले जो है अंदर रखा आया और बावर्ची खाने से राख लाकर बर्तन मांजने लगा और चचा जो है अपना ज्ञान दे रहे हैं, अपना जो है विचार बताते हुए कह रहे कि यू जरा ज़ोर से मतलब बिंदु को कह रहे कि थोड़ा ज़ोर से जो है राख को बर्तन पर रगड़। हाँ ताकि बर्तन पर रगड़ पड़े और इस तरह पीतल के बर्तन साफ़ करने के लिए ज़रूरत इस बात की होती है कि इमली के प्रयोग से पहले बर्तनों को एक बार खूब अच्छी तरह से मांज कर साफ़ कर लिया जाए। मतलब चाचा बता रहे हैं, चाचा कह रहे हैं कि इमली का प्रयोग तो हम करेंगे ही करेंगे पीतल के बर्तनों पर, लेकिन उससे पहले एक बार बर्तन को और अच्छे से राख से रगड़ कर साफ़ कर लिया जाए। ऐसा करने से जब हम इमली का प्रयोग करेंगे बर्तनों पर तो बर्तन जो है चमक जाएँगे। तो ऐसे बर्तनों की सफ़ाई के लिए इमली निहायत लाजवाब नुस्खा है। निहायत का मतलब होता है बहुत अधिक। चाचा कह रहे हैं कि अगर इस तरीके से अगर हम बर्तन की सफ़ाई करेंगे तो निश्चित तौर पर बर्तन जो है अच्छे से साफ़ होगा और उसमें चमक आ जाएगी। तो बिंदु की जो है बिंदु ने चाचा की बात को सुना और चाचा के निर्देश का पालन करते हुए बिंदु जो है सारे बर्तनों को राख से रगड़ रगड़ कर अच्छे से साफ़ करने लगा। फिर उस पर इमली का जो है जो उसने लोटा में भिगो कर जो रखा था उससे भी वो अच्छे से जो है उनको साफ़ करने लगा। नेक्स्ट। अब हुआ क्या? और पीतल ही क्या? अब चाचा कह रहे हैं कि जितने भी धातु के जो सामान हैं, बर्तन हैं, अगर हम उस पर इमली से अच्छे से साफ़ करें तो उसमें जो है चमक आ जाती है। अभी अभी तो आप देखियो इन काले काले बर्तनों की, मतलब वो बर्तन बहुत पुराने थे, बहुत दिनों से उसका सफ़ाई नहीं हुआ था। तो चाचा जो है उन सारे बर्तनों को बाहर आँगन पर निकलवाया था और जितने भी बर्तन थे उन सारे बर्तनों को चाचा जो है पहले राख से फिर इमली से अच्छे से सफ़ाई करवा रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि देखिए इन काले काले बर्तनों की आ, सफ़ाई से उनकी सूरत निकल आई है, मतलब कैसे मतलब जो है सुंदर और कितना अच्छा दिख रहा है। फिर चाचा कहते हैं और हाँ वह मैंने, अब उसको फिर याद आ गया केले का, और वो कह रहा है कि मैंने कहा केले एहतियात से रख दिए ना, सुरक्षित ढंग से रख दिए ना, बिंदु को पूछ रहा है, है ना। और एक तरफ़ वो केले की बात कर रहा है और दूसरी तरफ़ वो इमली की बात कर रहा है। या इमली सचमुच बड़ी चीज है, मगर बिंदो मेरे भाई जरा उठियो तो, उन केले में से जो दो हमारे हिस्से के हैं, हमें ला दीजिए। चाचा का मन कर रहा है केले खाने का। अब वो बिंदु को कह रहे हैं कि बिंदु थोड़ा उठियो, कष्ट करियो, हम तो अभी उन केलों को खाएँगे, है ना। हमने एक दर्जन केले खरीदे ताकि सबके हिस्से में दो दो केले आ जाए, तो हम जो है अपने हिस्से का जो दो केला है उसे अभी खाना चाहते हैं, बाकी लोग जब आएँगे अपना अपना हिस्से का केला खाते रहेंगे। तो फिर बिंदु ने चाचा की आज्ञा का पालन किया। बिंदु ने उठकर दो केले ला दिए और चाचा जो है केले को थोड़ा थोड़ा छिलना और मजे से खाना शुरू किया। और चाचा केला खाते खाते जो है बिंदु को ये मतलब कह रहा है कि बर्तन को अच्छे से रगड़, अच्छे से साफ कर, और इस एक तरफ वो केले की तारीफ कर रहे हैं, अच्छे हैं केले, बस यूँ ही जरा जोर जोर से हाथ, मतलब उसको कह रहे हैं केला खाते हुए कि बस जोर जोर से हाथ जो है बर्तन पर रगड़। इस तरह छुट्टन की अम्मा दिखे देखेगी तो समझेगी आज ही नए बर्तन खरीद लिए हैं। मतलब छुट्टन की अम्मा मतलब चाची, अगर वो देखेगी तो वो खुश हो जाएगी कि कितना सुंदर जो है बर्तन जो है उसको साफ करवाया गया है। और वह मैंने कहा अब कै केले बाकी रह गए। चाचा जो है बिंदु को पूछ रहा है हमने तो अपने हिस्से के दो केले खा दिए, अब कितने केले बच गए बिंदु? तो बिंदु कह रहा है कि अब तो दस केले बच गए हैं। फिर चाचा जो सोचने लगे दस केले। फिर कुछ समय बाद चाचा विचार किया, नेक्स्ट। अब वो चचा सोच रहा है कि दस केले बचे हैं, यानी हम शरीक ना हो उन दस केलों में तो सबको जो है दो दो केले तो जरूर मिल जाएँगे, लेकिन हमारे साझे के बिना शायद दूसरों का जी खाने को ना करे। चाचा ये बिंदु को कह रहा है कि दस केला बचा है, मतलब सबको दो दो केले मिल जाएँगे अगर हम ना खाएँगे तो। लेकिन घर वालों की ये खासियत है कि हम सब लोग किसी भी चीज को मिल बांट कर खाते हैं। अगर मैं ना खाऊँगा तो हो सकता है घर के बाकी लोगों को जो है खाने का मन ना करे। अब वो कह रहा है अपनी पत्नी के बारे में कि क्यों छुट्टन की अम्मा तो हमारे बगैर नजर उठाकर भी ना देखना चाहेगी। तूने खुद देखा होगा, बिंदु को बोल रहा है कि तुमने खुद देखा होगा घर में ऐसे कई बार ऐसा मौका हो चुका है कि हम सब लोग आपस में मिल बांट कर खाते हैं। अगर किसी चीज़ के लिए कोई चीज़ कम पड़ जाए तो भी हम उस चीज़ को आपस में बराबर बांट लेते हैं। मगर हम कहते हैं कि समझो प्रत्येक आदमी एक एक का हिसाब रख दिया जाए। अब देखिए चाचा ने केले खरीदे थे एक दर्जन, यानी बारह केले, ये सोचकर कि सबको दो दो केले मिल जाएगा। चाचा ने अपने हिस्से का केला खा लिया, अब बचे दस, दस केले। अब चाचा क्या कह रहे हैं कि हम यूँ करते हैं कि सबके लिए एक एक केले रख देते हैं। हम लोग छह लोग हैं तो छह के लिए छह केला। अब वो बिंदु को कह रहा है कि बिंदु प्रत्येक आदमी के लिए अगर एक एक का हिसाब रख दिया जाए, है ना, तो फिर सबके लिए छह केले लगेंगे। अब वो कह रहे कि दो दो ना सही, एक एक ही मगर खाए तो सब हँसी खुशी से मिलजुल कर, ठीक है ना। तो इस हिसाब से छह केले की जरूरत होगी, बाकी बचे चार केले ले आना। अब देखिए चाचा का स्वभाव, जिस चीज का जिक्र लेखक ने पहले ही किया था कि आप कोई स्थायी राय निर्धारित न कर ले चाचा के बारे में कि चाचा जो है लालची किस्म के हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन उस वक्त, जिस वक्त घर में कोई नहीं था, चाचा जो है केले खरीद कर रख लिए थे और उसका ध्यान, उसका मन बार बार केले की तरफ जा रहा था। अपने हिस्से का केले खा लिया, फिर सोचा कि अगर हम नहीं खाएँगे, घर के बाकी लोग आएँगे तो वो लोग भी नहीं खाएँगे, इससे अच्छा एक काम करते कि सबके लिए एक एक केले रख देते हैं और बाकी जो बचे चार केले, उन चार केलों को जो है चाचा जो है बिंदों से मंगवा कर बारी बारी से उन चार केलों को फिर से खाने लग गए। अब देखिए आप हिसाब लगाइए, चाचा छह केले खा चुका है, चाचा छह केले हजम कर चुका है। पहले अपने हिस्से का दो केला, फिर उसके बाद सबके लिए एक एक केला फिर रखा और बाकी जो बचे चार केले उसको फिर चाचा जो है खाने लगे। इधर चाचा जो है केले खा ही रहा है और बिंदों को बार बार ये हिदायत दे रहा है बर्तन साफ करने का। हाँ तो तू भी कायल हुआ ना इमली की करामात का, मतलब वो कह रहे हैं कि इमली इतना अच्छा जो चीज़ है बर्तन साफ करने के लिए। अब वो कह रहे हैं कि असंख्य लाभों की चीज़ है, मगर क्या करे इस जमाने में देश की चीज़ों की ओर कोई ध्यान नहीं देता। यस, ये है आपके पार्ट का मेन चीज़। हम जो है अपने देश की बनी हुई चीज़ों का इस्तेमाल बहुत ही कम करते हैं और इसी का नुकसान, इसी की भरपाई हमको करना पड़ता है। अगर हमको अपने देश की अर्थव्यवस्था को सुधारना है, देश की आर्थिक स्थिति को मजबूत करना है, तो हमें अपने देश में निर्मित चीज़ों का उपयोग करना होगा। वो जैसे इमली का उदाहरण दे रहे चाचा कि हम इस ज़माने में जितने भी लोग हैं डिब्बा बंद चीज़ों को पसंद करते हैं। अगर यही इमली विदेश से डिब्बा में बंद होकर आती तो हम उस पर टूट पड़ते। क्योंकि ये हमारे घर का है, ये हमारे देश का है और हमको आसानी से मिल जाता है, तो हम इसको, इसकी उपयोगिता को, इसकी खासियत को नहीं समझ पा रहे हैं। तो चचा ने इसके जरिए बिंदु को ये बात समझाई। फिर कहते हैं कि तो छह ही बाकी रह गए ना, तो कुछ नहीं, बस ठीक है, <clears throat> सबके हिस्से में एक एक आ जाएगा। अब चचा फिर केले की तरफ उसका ध्यान आ गया, एक तरफ वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं और दूसरी तरफ उसका ध्यान केले की तरफ है। वो कह रहा है कि सबके हिस्से में एक एक केला आ जाएगा, अब काट छाट का किस्सा ही नहीं, है ना? क्योंकि छह केले हैं, सब आपस में मिलकर एक एक केले खाएँगे। अब जिसकी मर्ज़ी जैसा जी चाहे केले खाए, जिसका मन करे वो आज खाए, जिसका मन न करे वो कल खाए। चचा फिर बिंदो को समझाने लगा, चचा फिर बिंदो को कहने लगा। फिर कुछ देर होता है, अब वो चाचा कह रहे हैं कि इच्छा के बिना कोई चीज खाई जाए तो शरीर का अंश नहीं बनने पाती। ये बात सही है कि हम अपनी इच्छा के विपरीत किसी चीज को ना खाएँ। अब वो चाचा कह रहे हैं कि अगर हम अपनी इच्छा के विपरीत खाएँगे तो ये हमारे लिए अकारत चली जाएगी, मतलब बेकार हो जाएगा। और कोई चीज आदमी खाए उसी वक्त जब उसके खाने को जी चाहे। अब चाचा का जी तो अभी कर रहा था केले खाने का, छह केले तो पहले से खा चुका था। अब वो ये सोच रहा है कि घर के सब बाकी लोग तो बाहर गए हुए हैं, सब शाम तक आएँगे, और ये भी है कि जब सब शाम को आएँगे तो वो लोग जहाँ गए हैं वहाँ से खा कर आएँगे, है ना। तो क्यों ना ये जो केले हैं, अगर बाकी लोग शाम को आए उस समय मेरा खाने का मन ना करे तो इससे अच्छा है कि मैं अपने हिस्से का केला अभी खा लूं। चाचा जो है अब सातवां केला खाने वाले हैं, हम तो बाकी छह केलों में से अपने हिस्से का एक केला अभी खा लेते हैं। चाचा ने फिर सोच विचार किया और कह रहे हैं क्यों और क्या, अपनी अपनी तबीयत अपनी अपनी भूख, जब इच्छा करे जब मन करे इंसान को खाना चाहिए, है ना। तो फिर उसने बिंदो को कहा, बिंदो जरा उठियो मेरे भाई, बस मेरे ही हिस्से का। वो कह रहे हैं कि छह केले हैं, बस एक केला लाना मेरे हिस्से का, बाकी सब वही अच्छे से रख देना। बिंदो फिर से उठा, आज्ञा का पालन किया और चाचा के लिए फिर एक केले ले आया। और चाचा जो है आराम से बैठकर केला छिलकर केला खाने लगा। अब फिर वो तारीफ कर रहे हैं, देख क्या सूरत निकल आई बर्तनों की, सुभान अल्लाह। ऐसे चाचा जो है हुक्का पीते पीते केला खाते खाते जो है इमली की तारीफ कर रहा है, बर्तनों की तारीफ कर रहा है, बिंदो की तारीफ कर रहा है। वैसे बिंदो कब तक आएँगे बच्चे? लल्लू का मैच तो शायद शाम से पहले खत्म ना हो। लल्लू तो मैच खेलने के लिए गया हुआ है, तो हो सकता है उसका मैच शाम से पहले खत्म ना हो और उसके खाने पीने का इंतजाम तो टीम वालों ने कर दिया होगा, वरना खाली पेट क्रिकेट किससे खेला जाता है। ये तर्क दे रहा है चाचा जो है बिंदो को, किस लिए पता है? ताकि उसको लल्लू के हिस्से का एक केला और खाने को मिल जाए। अब फिर दूसरा तर्क दे रहा है, दद्दू और छुट्टन तो टिकट के दाम के साथ साथ खाने पीने के लिए भी पैसे ले गए, लेकर गए हैं, तो क्या वही किसी दुकान पर मेवा मिठाई उड़ा रहे होंगे।
बिंदु तो माँ के साथ है, वह ख्याल रखेगी कहीं ज़्यादा ना खा जाए। मतलब कुल मिलाकर चाचा जो है घर के सभी लोगों को जो घर से बाहर गए हुए हैं उनका, उनके बारे में बता रहे हैं और कह रहे हैं कि सब लोग जो है वहाँ आराम से केले खा लेंगे। नेक्स्ट। मगर मैं कहता हूँ कि केले हमने आज बड़े बेमौके ले लिए, आज हमको केला नहीं खरीदना था। क्यों? क्योंकि घर में कोई है ही नहीं। अब वो कह रहा है कि उस वक्त ख्याल ही नहीं आया कि आज तो सब बड़ी-बड़ी नियामतें उड़ा रहे होंगे, केलों को कौन पूछने लगा, और तूने भी याद न दिलाया। बिंदु को कह रहे हैं कि तुमको याद दिलाना था ना, जब घर में बाकी सदस्य नहीं है तो हमको आज केले नहीं खरीदने चाहिए। अब वो कह रहे हैं कि सारे केले कहीं बेकार ना हो जाए, पर अब खरीद तो लिए हैं, किसी न किसी तरह ठिकाने तो लगाने ही पड़ेंगे, फेंके तो नहीं जा सकते, फिर ले आ यही। देखिए ये अंतिम पड़ाव है हमारे पाठ का, और चचा बिंदु से कह रहे हैं कि हमने केले तो खरीद लिए हैं, किसी न किसी तरीके से इसको ठिकाने लगाना पड़ेगा। ठिकाने लगाना पड़ेगा मतलब केले को खाना पड़ेगा। मजबूरी में मैं ही खत्म कर डालूं। देखिए पाठ की शुरुआत देखिए और पाठ का अंत देखिए आप। चाचा ने केले खरीदे सबके हिस्से के लिए, सबके हिस्से के लिए दो दो केले निर्धारित कर लिए कि सबको दो दो केले मिल जाएगा। कुछ समय बाद चाचा का मन हुआ, उसने दो केला अपने हिस्से का खा लिया। फिर चाचा ने तर्क दिया कि कहीं ये ना हो कि हमारे बिना घर के बाकी लोग ना खा पाए, तो सबके हिस्से के लिए एक एक केला निर्धारित कर लिया और बाकी चार केले और खा गए। फिर चाचा ने कुछ देर बाद और तर्क दिया कि घर के सब लोग तो वहां जहां गए हैं उसके लिए खाने पीने की व्यवस्था होगी, और वो ये कहकर कि कहीं वो लोग आए शाम को तो उसके खाने का मन न करे, ये सोचकर ये कहकर चाचा जो है एक एक करके सारे केले खा गया। तो ये चीज है जिसका जिक्र जो है इस पाठ के लेखक शुरुआत में ही कर दिए थे। चलिए हमारे पाठ में पाठ से संबंधित बहुत सारे प्रश्न हैं, उसमें से कुछ प्रश्न आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिख रहा है। पहला प्रश्न, चचा छक्कन घर पर अकेले क्यों रह गए थे? तो इसका सिंपल सा जवाब है, चचा छक्कन घर पर अकेले इसलिए रह गए थे क्योंकि घर के बाकी सदस्य कहीं ना कहीं किसी न किसी काम से बाहर गए हुए थे। जैसे लल्लू क्रिकेट खेलने के लिए गया था, दद्दू जो है वो सिनेमा देखने के लिए गया था, चची जो है मीर मुंशी साहब के घर गया हुआ था। इस कारण से चचा जो है घर पर अकेले रह गए। दूसरा प्रश्न, क्रिकेट देखने का मौका किसे मिलता था और क्यों? देखिए एक कहानी में एक पात्र और है, है ना, आ, उसका नाम है मोदे। इसको क्रिकेट देखने का मौका मिलता था क्योंकि ये अक्सर लल्लू के साथ जाया करता था, क्योंकि लल्लू जो है क्रिकेट खेलता था और मोदे जो है लल्लू के साथ बैठकर, लल्लू का जो है मैच है उसको जो बैठकर देखता था। तीसरा प्रश्न, चचा छक्कन ने डिब्बा बंद सामान के बारे में क्या कहा? तो चचा छक्कन ने डिब्बा बंद सामान के बारे में कहा कि अगर कोई सामान डिब्बा में बंद होकर विलायत से अगर हमारे देश आए तो लोग उस पर टूट पड़ते हैं। और जब हमारे देश का सामान जो है हमको जो है कम कीमत पर आसानी से मिल जाता है तो हम उसकी कद्र नहीं करते। चचा छक्कन ने डिब्बा बंद सामान के बारे में यह कहा। चलिए, चौथा और अंतिम प्रश्न, देसी चीजों और विदेशी चीजों के विषय में चचा के क्या ख्याल है? तो इसका उत्तर जो है प्रश्न तीसरा से मिलता जुलता है कि जो देसी चीजें हैं, देश के जो लोग हैं इसकी कदर नहीं करते, आसानी से मिल जाता है कम कीमत पर और हमारे लिए बहुत ही सुविधाजनक होता है। लेकिन हम जो है विदेशी चीज़ों का जो डिब्बा बंद रहता है उनके पीछे जो है भागते हैं। चचा का ये ख्याल था। नेक्स्ट, चलिए व्याकरण खंड से संबंधित कुछ प्रश्न आपके मोबाइल पर दिख रहा होगा। आज हम जानेंगे कि विदेशी शब्द, विदेशी शब्द का मतलब होता है वे तमाम शब्द जो विदेशी भाषाओं से आकर हमारी हिंदी भाषा में प्रयुक्त होते हैं। उसमें अंग्रेजी के भी शब्द है, उसमें पुर्तगाली के भी शब्द है, उसमें अरबी के भी शब्द है, उसमें उर्दू के भी शब्द है, उसमें फ्रेंच भी शब्द है, बहुत सारे अलग-अलग जो है विदेशी शब्द है। और वे हमारे हिंदी में ऐसे घुल मिल गए हैं कि लोग उसका आसानी से हिंदी के साथ-साथ उसका प्रयोग करने लगे हैं। चलिए, तो ऐसा ही कुछ शब्द हमारे जो है पुस्तक में दिया हुआ है। मदरसा, अभी जो हम जिस शब्दों का जिक्र कर रहे हैं ये उर्दू शब्द है, है ना। तो मदरसा, मदरसा का अर्थ होता है मुस्लिम शिक्षा का केंद्र या पाठशाला। दूसरा प्रश्न है तरकीब। क्या होगा तरकीब का मतलब? तो तरकीब का मतलब होता है उपाय। तीसरा प्रश्न है आसरा। आसरा का हिंदी अर्थ क्या होगा? तो आसरा का हिंदी अर्थ होता है सहारा। और चौथा और अंतिम प्रश्न है हिफाजत। हिफाजत का क्या अर्थ होगा? सुरक्षा। चलिए, आज के हमारे क्लास का अंतिम पड़ाव है। आप सभी लोगों के लिए गृह कार्य है। इस काम को आपको घर पर करना है और इन प्रश्नों के उत्तर आपको पता करना है और पता करके आपको लिखना है। प्रश्न है, उन विदेशी शब्दों की सूची बनाएँ जिन्हें हिंदी या बोलचाल की भाषा में आप प्रयोग करते हैं। बहुत सारे शब्द हैं, विदेशी शब्द है, जिनका प्रयोग आप अपनी बोलचाल की भाषा में हिंदी में करते हो, उनकी सूची आपको बनाना है। और जाने अनजाने हम उसका प्रयोग करते रहते हैं, हमको पता भी नहीं चलता।
चलिए, और दूसरा प्रश्न है, चचा छक्कन ने एक बार केले के दाम ठहरा लिए, लेकिन बाद में बदल गए, उसने दाम फिर से चेंज कर लिए। उनका इस तरह का व्यवहार उचित था कि अनुचित? आप इसका जो है कारण देते हुए उत्तर आपको जो है लिखना है। तो ये दो प्रश्न हैं आपके लिए, इन दोनों प्रश्नों को आपको जो है अपने घर पर करना है और कंप्लीट करके आपको जो है अपने घर के बड़ों को दिखाना है। चलिए इसी के साथ हम अपने आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सब जो है घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, निरंतर आप लोग जो है साबुन से हाथ धोते रहिए, सैनिटाइजर का प्रयोग कीजिए। घर से बाहर आप कहीं भी जाओ तो मास्क लगाकर घर से बाहर निकलो। तो इन्हीं आशाओं के साथ आप सब सुरक्षित रहे, स्वस्थ रहे, प्रसन्न रहे। आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।